कि वेरी वेरी गुडे इवनिंग टू आल फ्यू तो अब हम हमने अभी तक जो स्टडी किये है उसमें हमने अपने डोमेस्टिक टेरिटरी को समझा है जिसको हमें एकनोमी टेरिटरी के नाम से भी हम जानते हैं और इसके साथ-साथ हमने इसका बड़ा आपके नुमेरिकल्स में आपके कैल्कुलेशन में इसका जबरदस तरीके से यूज है लेकिन आएए पहले इसको समझने से पहले मैं फिर से आपको इस चीजों पर एक बार चर्चा करूँगा कि डोमेस्टिक इंकम क्या होती है और नेशनल इंकम क्या होती है तरह इस बात को आप जहां से समझने की कोशिश करेंगे देखिएगा बैब बात करता हूं इस समय सबसे पहले डोमेस्टिक इंकम की कि डोमेस्टिक इंकम किसे कहते हैं जैसे यहां पर समझने के हम बात करते हैं देखिए बात करेंगे हम domestic income की सबसे पहले domestic income जिसको हम बोलेंगे घरेलू आए घरेलू आए आप बिलकुल सही समझ रहे हैं घरेलू आए basically आपको मैं यहाँ पर हिट कर रहा हूँ कि यह आपका basically किसी से related है यह आपका जो है यह मैं एक तरीके से domestic income है domestic income है यह product है तो आपका यह basically मैं GDP की बात करता हूँ और एक हमारा होता है national income national income ठीक है जी national income एक अलग छीज़े clear है ना आप एक तरीके से चलिए मैं भी इसको ज़्यादा आपको short form में लेके नहीं जा रहा हूँ कि फिर concept से हट करके कि आप उसके तरफ आप पे धान चाला जागा कि इसका मतलब क्या है अब सिरफ आप मोटा मोटा समझेगा कि राष्ट्रे आए और घरेलू आए में क्या फरक है दोनों ही चीज़े क्या है दोनों ही चीज़ें बिलकुल यह दूसरे से अलग है अभी तक आपको हिंदी में मिले नहीं नोट इसके चली ठीक है फिर मैं एक बार चेक कर करके इसको डलबा देता हूं भी हाँ जी देखे जड़ा domestic income तो बिचा domestic income क्या होता है यह कहता है domestic income basically कौन income को आर्ण कर रहा है उससे बिलकुल भी related नहीं है domestic income focus इस सीच पर करता है कि वह income कहां पर जन्नेट हो रही है किस जगह पर जन्नेट हो रही है तो आन करने वाले से मतलब नहीं है अन कहां पर हो रहा है उस छेत्र उस जगह से इसका जो है जो है यह relate करता है अब हमारे जितने भी domestic territory हैं अब आपको पता होना चाहिए कि हमारे domestic territory क्या है कि कि already मैंने इसी classes आपको पहले दे दी है तक कि आप आगे इसको आसानी से समझ पाएं फिर में एक थोड़ा सा शौट में मैं आपको आयता हूं वह सभी चेत्र वह सभी एरिया जहां पर हम हमारे goods जो है freely move कर सके वह सभी एरिया हमारा domestic territory का पार्ट होता है तो मिस्टी territory के अंदर भारत में बहुत सभी चेत्र अलबह लबक हमारा domestic territory का पार्ट है लेकिन भारत में होते वह भी कुछ चेत्र हमारा domestic territory का पार्ट नहीं है जैसे कि मान लिजे कि Rest of World की जो एंबसिस भारत में है वह हमारे domestic territory का पार्ट नहीं है इंटरनेशनल अर्गनाइजेशन का कोई आफिस है भारत में वह हमारे domestic territory का पार्ट नहीं है ऐसी कोई कंपनी जिसका registration बाहार हुआ है लेकिन वह यहां पर जो है वह अपना business कर रही है वह हमारे domestic territory का 90 जगह थो भारत में ऐसे कुछ जगह हैं जो हमारे domestic territory के अंदर count नहीं होता है इसी तरीके से भारत के बाहर ऐसी कुछ जगह है जो हमारे भारत जो के हमारे political territory हमारे जो है political boundary के बाहर होते वए भी हमारे economic territory मींस हमारे domestic territory का एक पाउट होती है जैसे रेस्ट औबー में हैं तो सब हमारे domestic territory का पार्ट होंगे हम ऐसी कंपनी जो इंडिया में register से टाटा की कंपनी या फिर रिलाइंस कंपनी जो बाहर इसके जो है offices है clear है यह सारे के सारा जो छेत्र जो कि हमारे political boundaries के बाहर होते वे वह हमारे domestic territory का पार्ट होंगे पर बात समझे तो वह जो हमारे domestic territory पर income जन्नेट हो गई अब चाहिए वह किसी ने भी जन्नेट करावा उससे कोई लेना देना नहीं है इसका वह income हम अपने GDP में domestic income में शामिल कर लेते हैं मेरे बात समझेगा इस तरीके से है कि जो है विदेश में जाता है कि Заूँअं अब में कोशिए करता हूँ आपको एक डॉक्टर न बिदेश में जाता है apologize यह ड़ुम्टर है वह कि चाइना में चला गया और चा इनमीजाने के बार एक डॉक्टर है वो चाइने में जाता है और चाइने में जाकर के एक ट्रीटमेंट करता है और यहां ट्रीटमेंट करने के बाद इसको जो है कुछ एक अमाउंट मिलता है माननीजे इसको वन लाक रुपीस मिला इसकी फीस मिली और ये फीस को लेकर के वापस इंडिया लोट जाता है वापस इंडिया इस पैसे को लेकर के ये रिटन हो गया लोट गया ये वापस इंडिया इस पैसे को लेकर के लेकिन ये जो डॉक्टर है ये जो डॉक्टर है इसकी इंकम को GDP अपने अंदर शामिल नहीं करेगी GDP जो है वो अपने अंदर इस इंकम को शामिल नहीं करेगी क्यों क्यों नहीं करेगी क्योंकि हमारे domestic territory में ये इंकम generated नहीं हुई है मेरे बात समझे या नहीं समझे, clear है? बात समझे रहे हम? तो इस income को GDP शामिल नहीं करेगे, हाला कि आप देखें गे, काइदे का अनुसार है, ये तो भारत में ही रहेगा, ये भारत में खर्च करेगा, भारत में इंडिया में ही चाहिए अनक में नहीं चाहिए, क्लियर है इस तरीके से बिदेशों से जितने भी आए हम अर्जित करते हैं या हमारे यहां के लोग अर्जित करते हैं वो सारे के सारे income जो है domestic territory का part नहीं हमारे GDP का part नहीं हो पाता है क्योंकि वो हमारे नहीं होई लेकिन आपके मन में यह जरूर बात आई होगी सर क्यों नहीं होता है होना चाहिए भारत कहीं है भारत में आकर करेंशन करेंगा भारत में उस इसको यूज करेंगा और वो तो कुछ पल के लिए ही गया ना वापर वो तो गया आज की फ्राइड लेगर एकल इसको शामिल करना चाहिए इसको हम क्या बोलते हैं ये इस चीज को हम क्या बोलेंगी इस चीज को मोलेंगे फ्रेक्टर income from abroad अगर इसको एक लाग रुपए मिलता है इस डॉक्टर को तो ये factor income है factor income क्या होता है देखिए दो तरीके की income हो सकती है एक तो transfer income एक factor income factor income जो कि आपने किसी कारे आपने कुछ किया है आपने जो है किसी goods and services के बदले आपको मिल रहा है कुछ करने के बदले आपको जो income मिल रहा है वो factor income होता है और एक होता transfer income जैसे मान लिज्जे सरकार ने क्या करा कि आपको जो है या old age pension old age मतलब कि बोड़े हो गए है इसलिए सरकार ने क्या करा आपको जो है pension आपके खाते में डाल दिया वो भी आपकी इंकम है बट वो क्या हो गया आपका transfer income हो गया clear जी यूनि लिटरल उस भी कहते हैं उसको हम हस्तानंतरन आये हो गया आपका बास समझे तो कारक आए और आपका स्तानंतरन आये अलग-अलग होता है मेरा कहने का मतलब है कि factor income और transfer income दो अलग चीज़ होती है यहाँ पर बात हम सिर्फ और सिर्फ factor income की ही करेंगे यह चप्टर में सिर्फ factor income का ही रोल है मेरी बात समझ रहे हैं तो यहाँ पर यह डॉक्टर सर्विस दे करके आता है उसको इंकम मिलते तो इसको हम क्या वह लेंगे फैक्टर income from abroad ऐसे डॉक्टर के तरह ऐसे बहुत सारे एक्जामपल होंगे जो विदेशों से जा करके आयर जित करके भारत में आते हैं लेकिए जीडीपी में वो शामिल नहीं होता है ने बात समझे या नहीं नहीं समझे ख्लियर जी यह बात समझ पाए आप तो चलिए मैं यहाँ पर आता हूं फिर से क्या अभी तक आपको ने यह समझा क्या कि जीडीपी तो आपको पता है कि मैंने बता दिया आपको पहले एक चीच लेते हैं चाहिए तो आप इस बात को पहले समझ पाए कि क्या है फ्रेक्टर इंकम फ्रॉम अब्रोड यह क्या चीज़ है इस बात को आप समझ पाए कि फ्रेक्टर इंकम फ्रॉम अब्रोड क्या चीज़ है कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्रेश पूछेंगे वह इंकम जो कि आपने अपने डॉमेस्टिट ट्रिट्री पे जन्रेट नहीं की वह आपके जीडीपी में आपका इंक्लूड नहीं होगा लेकिन कुछ ऐसी आई हैं जैसे कि मैंने उधारन लिया डॉक्टर का क्लियर है हमारे किर्केट खिलाड़ी है विदेशों में जाके मैच खेलते हैं वहाँ पर उनको मैच मिलता है उनको फीस मिलती है उस इंकम को भी हम जो है फेक्टर जो है जीडीपी शामिल अपने अंदर नहीं करती है जब कि होना चाहिए न तो जीडीपी में क्या चीज़ है फेक्टर इंकम फ्राबरोड शामिल नहीं मेरे बास समझेंगा ऍटर इंकम फ्राम फ्राम ब भा chips ये उसके अंदर शामिल ना है ये होना चाहिए मैं भी आपकी बात से बिलकुल सहमत हूं और एक किया हमारे पास में श्रहाँ हुर और यह चीज़ ऌर ज्रह समझीख एक ये problem तो ही, आपका ये कहना है की तर ये शामिल होना चाहिए, प्री बात समझेे, आपका ये कहना है नो, क्या, की सर ये तो गलत बात है, GDP में ये होना चाहिए, क्यों नहीं हो नही नहीं होगा, अब आप ऐसा कह रहे हैं, ठीक है, चलिए, मैं भी आपके बात से सेह हुआ, त के सर भी आपके साथ हैं बिल्कुल जीडीवी में इसको होना चाहिए लेकिन जीडीप इसको देने शामिल नहीं करता है अभी थोड़े दीजीर अभी रुख जाएए बेट कीजिए कुछ चीजें भी आपको पता लग जाएंगे आपके डाउट सारे क्लिर हो जाएंगे और कुछ बाते हैं जिसको आपको और अच्छे से समझना है उसी पर आते हैं हम इसी पर आते हैं जी दुनियांदारी की बात तो आपको यहीं समझ में आएगी यह एक्जामपल आपको एक समझ में आया चलिए एक और एक्जामपल लेते हैं देखें यहाँ पे तो भाया रेड ने चाहेंगे आप बताएं छलो, फिल्लेंड बेज देते इंडिया को, मान भ JON्व, फिल्लेंड की किरकेट टीम इंडिया आती है, और इंडिया में किरकेट मैच्खेलती है और यहां से उसको कुछ income जननेट होता है वो फिर आन करके वो वापस अपने country फिल्लेंट चले आपकी है लेकिन GDP क्या करता है आपको पता है कि GDP जो है इस तरह की income को किस तरह की income को यह इस तरह की income को जो कि चाइना से आ रही है इस income को अपने अंदर शामिल नहीं करती है लेकिन जो फिल्लेंट से लोग आएं है तो वो पैसा जो बिदेशों से हमारे यहां पर आ रहा है उसको शामिल नहीं करती है लेकिन यह पैसा जो बिदेश चला गया इसको GDP पकड़के बैठ जाता है क्यों पकड़के बैठता है क्योंकि इंडिया में मैच हुआ है हमारे domestic territory में cricket match खेला गया है तो इसलिए माना जाएगा कि हमारे domestic income दा पार्ट है तो यह वाला segment जो है आपका क्या कहता है कि हमारे GDP में शामिल है लेकिन आप यहां पर कहोगे यहां पर भी आप agree नहीं करोगे आप कहोगे सर यह आप कर आप कहोगे सर यह गलत बात है क्यों भाई वो फिल्लेंट से आया cricket match खेला पैसा ठाके लेगे अपने देश में तो GDP इसको अपने अंदर क्यों लेके बैठा है तो दो बाते आपको भी अभी आपको जो बाते हैं जो डाइजेस रब को नहीं हो रही है एक तो क्या कि जो हमारे डक्तर हमारे खलाड़ी बिदेशों में पैसा कमाते हैं और भारत में लेकर के आ जाते हैं उस पैसे को GDP शामिल नहीं करती है मतलब factor income from abroad को GDP अपने अंदर ल मतलब आना टू मतलब जाना वो पैसा factor income to abroad जो बिदेश जा रहा है पैसा उस पैसे को GDP अपने अंदर शामिल करके बैठी है क्यों क्यों हमारे डॉमेस्टी टेरिट्री का पार्ट है तो अब आपके मनमें एक बात होगा आपके मनमें बात और विचार होगा आपके मनमें ब देश में ही कंजम्शन होना है पर जीडीब अपने अंदर नहीं करता है दूसरी बात फैक्टर इंकम to abroad क्योंकि हमारे डॉमशी टेरिट्री पर इंकम जन्रेट हो गई है तो हम ने जीडीप लेके बैठ गया अपने अंदर जबकि वो शामिल नहीं होना चाहिए क्योंकि प होगे क्या सर एक बात दोर कहते है यह जो है ना यह फैक्टर इंकम टू एबरोड यह जीडीप के अंदर शामिल यह हुआ पड़ा है इसको नहीं होना चाहिए सर अब यह बात बोलोगे या नहीं बोलोगे आप एग्री करते हो मेरी बात से आप सहमेत हो कि कुछ ऐसा होना चाहिए जीडीप फैक्टर इंकम टू एबरोड जो बाहर जा रहा ह है यह पासा नहीं होना अच्छे बढ़ी लेकर बाटाइस को मैनस करो यह से निकालो यह से कि सर एम एंसी बाहर इंकम आन कर रही ओ जीडीपी में नहीं आएगा पिद्रशव के अन्दर बैठेयों बहार की कंपनी है अगर उसने इंडिया कमपनी के अंडरी हो नहीं आती है तो यह चीडीपी में शामिल नहीं होगा कि वह चालिए पार्ट नहीं अग्रों कंपनी इंडिया में है तो कि बड़ आउट्सोर्स से काम करवा रही है इंडिन कंपनी से तो फिर हमारे तो में स्टेट्रिक अपार्ट हो गया है हां जी पहले मेरे इस स्टेट्मेंट से आप सहमत है पहले आप यह बताएं जड़ा आपका तो अच्छा है कि आपका अप्लिकेशन है तो इस पर अपने क्लासिस कंटेनियू करते रहे हैं इस पर किसी परकार का कोई भी दिक्कत नहीं है आपके अप्लिकेशन पर ठीक है जी यूटूब से ख़वर तो आपको मिली गई होगी है हां जी लगातार अक्षे मुझस जो देख रहे हैं स्पीड से आप थोड़ा से पिछे जाए यह फेक्टर इंकम फ्रॉम एबरोड के आता है मैं फिर भी रफली बोल देता हूं आपको कि वो वो इंकम जो कि जैसे कि कोई भारतीय मूल का कोई डॉक्टर है भारत में रहता है और चाइना जा करके इलाज करक और यह फ्रॉम एबरोड हो गया विदेशों से पैसा आ रहा है ठीक है ना विदेशों से कारक आए इसे क्या बोलते हैं विदेशों से कारक आए इसको हिंदी में आप यहीं बोलेंगे क्या विदेशों से कारक आए इसको आप बोलेंगे विदेशों से कारक आए और इसको आप क्या बोलेंगे जो विदेशों से प्राप्त हो रहा है इसे बोलेंगे विदेशों को को कारक आए मेरी बात से सहमत है आप क्लिर है बात समझे तो ये चीज होने चाहिए या नहीं होने चाहिए आप कहेंगे सर ये बिलकुल होना चाहिए करेंग जब आपको आई जी सोनी चाहिए बिलको्ल ओनी प्रोट होना चाहिए और प्रिम्क्री इंकम to Abroad जो पैसा बाहर चला गया वह पैसा क्यों ग्रबड़ करके तो नहीं में नहीं होना चाहिए वह यहाँ पर समझ में नहीं आ रही है, क्लिर है, क्या, वो मुझे समझ में यह नहीं आ रहा है, कि मान लिजी एक बाल, पहले मेरी बास समझे, मुझे आप से 20 रुपए लेने हैं, और आपको 18 रुपए देने हैं, मुझे आप से 20 रुपए लेने हैं, ठीक है भीया, समझी इस च चीचर है यह स्टुडेंट है मुझे आप से 20 रुपए लेने हैं और मुझे आपको 18 रुपए देने हैं तो क्या मैं यह करूंगा कि लाव भाहिया 20 रुपए 12 पेदो 20 रुपए तो आप मुझे 20 रुपए दे दोगे फिर उसके वाद मैं निकालूँगा और अपने 18 लो अपने 18 लो ऐसा हिसाब किसाब करता हुआ अच्छा लगूँगा बताओ जराब मुझे आप क्या करेंगे आप क्या करेंगे इसके पर ये बताओ मुझे स्टुडेंट से 20 रुपए लेने हैं उसको ठार रुपए मुझे देने भी हैं तो क्या ऐसा रहना हो सकता है बढ़ क्या ऐसा ज्यादा ठीक लगेगा कि 20 रुपए लूँ और फिर मापको ठार रुपए दूँ या फिर इसके पर एक काम आप आसानी से कर सकते हैं वह क कि अधी एक बात करें और सब्सक्राइब कराओं मदा हैं gen सब्सक्राइब करें सबस्क्राइब कि 20 रुपए हमें आपनेद odor ले लो बात्र छबंड करें तो बात होगी यह साढ़ी а क्या कर रहे ूआ आप इस 20 में से ये तो मुझे आप से चाहिए और 18 रोपय मैं आपको दू गा तुह सीधा इसी आप हो गया कि 2 रोपय मैं आप से लू गा सीधा इसीधा इस काम करते हैं फिर जोडो घटाओ इसको साईड़ में लेके काम कर लेते हैं क्या काम कर लेते हैं यह देखी गए जरा इस शीज को देखेर यह लेना है और यह मुझे क्या करना देना है। इस शीज का जो रिजल्ट आएगा न इस रिजल्ट को हम क्या बोलेंगे यह फेक्टरइ income from abroad और यह माइनिस में फेक्टर इंकम टू एब रोड इस रिजल्ट को हम क्या बोलेंगे जो भी रिजल्ट आमारा आएगा इसको हम बोलते हैं क्या मुझे इससे कितना लेना है तो इसको हम बोलेंगे थोड़ा सा स्पेस कम पड़ रहा है थोटा कड़ते हैं इसको थोड़ा कि देखिए यह कि इसको हम क्या बोलेंगे इसको हम बोलेंगे बच्चे नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एब रोड फ्रॉम कि एब रोड मेरी बास समझे क्लियर है एक्जामपल के लिए समझते हैं मुझे बिदेशों से बीस रुपए एड करना है क्योंकि फेक्टर इंकम फ्रॉम एब रोड जीडीपी में शामिल नहीं हुआता बीस रुपए मुझे ये चीज़ शामिल करनी है और ठार रुपए वह पैसा जो की जीडीपी अपने लेकर बैठा है फेक्टर इंकम टू अब रोड जो बहार चला गया है उसको जीडीपी से निकालना है तो आपके पास जो दो रुपए आए ना जो दो रुपए तो नेट मुझे विदेशों से बेसिकली क्या है कि दो रुपए ही मैं रख तो आप बेसिकली डिफरेंशेट कर पा रहे हो किसके बीच में क्या आप इसके बीच में डिफरेंशेट कर पा रहे हैं फेक्टर इंकम फ्रॉम एब रोड और नेट फेक्टर इंकम फ्रॉम एब रोड तो ये नेट सरफ एक वर्ड ऐसा आ गया इसने काया पलट दी है यहा कर वाई गया मैं अर्य वाही है और आपके पास हिप पस्केंट से मेरे पास में धूर्य के पमझाता हूं नहीं है इस बात प्रेशण नहीं है रराम से पढ़ेंगे च्ट ओंक तदु अच्छु हम बहुत अराम भाजन Gobierno नहीं को आप आप देखेंगे net factor income from abroad यह बास समझें आपको आ गही है ठीक है तो इस बात को मैं क्या करूँगा net means n चीक है factor n f i ठीक है न f a मेरे बाद समझे तो क्या हो गया यह n f i f a net factor income from abroad इसको हम ऐसे भी बोल देते हैं क्या n f i a b b बोल देते हैं from abroad नहीं बोलते इसका formula क्या हुआ इसका formula क्या हुआ इसका formula यह हुआ जी कि factor income from abroad मैंस फ्क्तर इंकम टू एबरोड मेरी बात समझें क्लिरेजी कोई डाउट डाउट तुझा बता दीजिए क्लिरे अब बात करते हैं कि क्या हो सकता है यह पॉजीटिव भी हो सकता है यह positive भी हो सकता है और यह आपका negative भी हो सकता है बच्चे मालो विदेशों से पैसा कम हमें add करना है कम पैसा आया और जला जादा गया तो factor income from abroad minus factor income to abroad मालो बीस आया तो पच्चिस गया भी तो बीस में से पच्चिस माइनस तो माइनस पांच आजएगा न तो net factor income from abroad positive भी हो सकता है और आपका negative भी हो सकता है तेरी बात समझे या नहीं समझे क्लियर है एक बाद बताएज जड़ा इसका क्या मतलब है कि इन दो लाइनों का अच्छा देखीगा मेरे बात समझेगा net factor income from abroad समझ मा आ गया net factor income from abroad positive and negative जो positive बेसरो सको positive ट्रीट करना है जो negative बेसरो सको negative ट्रीट करना है सिंपल लेकिन alert रहीएगा आप लोग बारभी में तो है नहीं जो आपसे साधरन आप से फुल्टोस बोल्ड डालेगा, गुगली तो होगा, ये और कर तो मारेगा, ही मारेगा, समझे, ये क्या है, नेट फेक्टर इंकम टू अब रोड, आप पहले मेरे बात समझेगा, मैं बिल्कुल ये नहीं कहा रहा हूँ, फेक्टर इंकम टू अब रोड, दोनों में फर्क है या एक ही बात है, बताएं दोनों में फर्क है या दोनों एक ही बात है, कि बताएं तोनों में फर्क है न कि इच का फर्क है इतना पैसा हमारे देश से गया है जिसको GDP लेके बठाए तू अब बहार गया है और यहां पर क्या एक वर्ड आ गया यहां पर नेट का मतलब क्या हो गया सट्लमेंट हो चुका है बहार इतना गया नेट मतलब इसमें से माइनस हो चुका है हमारा अब ध्यान लखएगा नेट फैटर इंकम टू एबरोड तू मतलब जाना है आए आना जाना अगर यह आपका पॉजर्टिव शो कर रहा है इसका मतलब क्या है कि हमें बहार पैसा देना पढ़ रहा है तो इसका मतलब बेसिकली में इसको आप क्या treat करेंगे as a minus treat करेंगे अगर positive में दिया हुआ है तो clear है और यही चीज अगर आपका यही चीज अगर आपका negative हो तो उसको हम positive treat करेंगे positive को negative basically वो हमारे तरफ से जाएगा पैसा और next return income to abroad अगर negative है कि बाहर जा रहा है वो negative में मतलब कि वो हमारे पास पैसा आएगा इसको हमें अगर पॉजिटिव treat करना है लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं है जो चीज positive है उसको हमें क्या treat इसको वही treat करो positive है तो positive ही treat करेंगे negative है तो आप अपनी calculation में इसको negative ही treat करोगे लेकिन जहां लिखा हूँ आ जाए नेट फेक्टर income to abroad तो तू आ जाए यह देखेंगे यह यह तो यहां पर जो positive है उसको आप ऐसा negative लेंगे और जो negative है उसको ऐसा positive लेंगे इस बात यह बात सुझ में आपको आई या नहीं आई बताए जी ऐसा क्यों होगा यह net factor income to abroad पैसा विदेश में जाना है तो basically हमारे लिए क्या है वो हमारे लिए क्या हमारे लिए तो negative हो गया मैं एक बात कह सकता हूं कि मुझी आपको दस रुप देने है positive या फिर भी बह सकता हूं कि मुझी आप से minus 10 रुप लिने है minus 10 रुप लिने है समझे ये नी समझे च्लिर है चलिए आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़ते हैं तो अब आपको समझ में एक बात आ चुकी है जी अब आप मुझे ही कह रहे थे कि सर एक काम कर दो क्या काम कर दो ठीक है आप मुझे कह रहे थे कौकी सला थे मन की बात कि सर जी डीपक है ना बहुत गढबढ़ करके बेठा है एक काम करते हैं क्या कि जीडी प्रिकलम है इसमें प्लस करते हैं क्या factor income फ्रॉम अबरोट जो बहlor तो हे प्र पहार के वो इंकम जहनेत नहीं हुई है तो इसको में काम करते हैं क्या कि ये इंकम फ्रॉम एब रोड विदेशों से पैसा हमारे पास में आ जाए तेरे पास समझे यह नहीं समझे क्लियर है जी अब देखेगा हमें इसको हमें एड करना चाहिए जीडीपी इसको लेके बैठता नहीं है और उसमें से वो पैसा नेकाल देना चाहिए कौन सा फेक्टर इंकम टू एब रोड ये पैसे सबसे निकाल देना चाहिए जीडीपी में से क्यों जीडीपी बेकार में लेके बटा हमारा है नहीं बहार वो ले जाएंगे बहार कर्च करेंगे आपका यह कहना है बिल्कुर सही कहना है तो ऐसा कर देने से क्या हो जाएगा अब मैं बात भी कह सकता है ना तो ऐसे में बात क्या सब्सक्राइब की बात किया हुआ आपका कहने का भाव क्या है मैं समझ रहा हूँ आप इतना चोड़ा मत बोली है आप सीडीजिसी से ऐक बात बोलडिजिए जिडीपी में आप थे काम करें क्या एण एफ आड़ कर देंगे और का मतलब क्या हुआ कि फेक्टर इंकम फ्रॉम एब रोड माइनस फेक्टर इंकम टू एब रोड मेरी बात समझे यह आप सेटल्मेंट अर्जस्ट करके डिरेक्ट आपका जो रिजल्ट आएगा नेट रिजल्ट आएगा आप उसको एड कर दो प्लस पॉजिटीव होगा एल्ड नेगेटिव होगा तो मैनेस हो जाएगा सिदीसी भात है फ्रॉम एब रोड है नेट फेक्टर इंकम प्रोम एब रोड है दिरी पास समझें अप्लिय रे एनफाई यह मैं इसकी जिगे पर किसकी जिगे पर है मैं इसकी जिगे है थोड़ा अच्छा सा बन जाए प्यारा सा इसकी जिगे पर मैं इस चीज का इस्तिमाल कर सकता हूँ क्या बताएं जड़ा क्या मैं इस बात का इस्तिमाल कर सकता हूँ इसकी जिगे पर बिल्कु कर सकता हूँ तो अब आप बोलेंगे सर इसका मतलब क्या हो जाएगा प्यारे इससे क्या हो जाएगा ऐसा कर देने से अब आपका GDP GDP नहीं रह जाएगा GDP में जब भी आप ये काम कर देंगे तो वो आपका हो जाएगा नेशनल इनकम नेशनल इनकम परी बात समझे या नहीं समझे बताओ जी फर्क सुझ में आया कि क्या फर्क है वो लोग कितने मूर्ख हैं जो GDP को ही नेशनल इनकम समझते आए हैं परी बात समझे बताओ भई सुझ में आपको आया या नहीं आया क्लियर है बात सुझ में आपक चीजे को समझ के पढ़िए अराम से इंजोई लीजिए इसका स्वाद लीजिए फर्मुला क्या है नुमेरिकल क्या है सब आपका अपने आप हो जाएगा याद तो मत कीजिए मैं याद करने के लिए हमीशा मना करता हूं चीजे समझ गई है रीडिंग कर लो लिखने का तरीक लो अगरे जी चले फिर आगे कंटीनिव करें इसको तो आपको मुझे बताए है कि नेशनल इंकम और जीडिपी जीडिपी में करेक्शन करने के बाद मैं बोल मैं ऐसा वड़ी यूज कर रहा हूं जीडिपी में करेक्शन कैसे होगा प्लस एन फाई ये करने के बाद जो र जो पर डिपेंड नहीं होता है कि इंकम कहा जनरीट होती है इन चीडिपेंड करता है कि इंकम कौन जनरीट कर रहा है हमारा अगर रेजिडेंसल की इंकम है तो वो हमारा नेशनल इंकम होगा चाहिए कहीं पर भी जाकर की जनरीट करके आए क्लियर है और चाहिए भारत के अ रिखाय जी कि अ रएक सवाल है बच्चे क्या नेशनल इंकम अलंक dp domestic income अब ड्यश्टिक इनकम नेशनल इंकम क्या हीक्वल हो सकता है बताओ मेरे सवाल है क्या इसके एक उसकता है और हो सकता है सो रीजन क्या है रिंजन के बताने हैं आपको गोवहां हो सकता है या नहीं हो सकता है बताओ जरा और हो सकता है तो कैसे यह भी बताएंगे और नहीं हो सकता तो उसको बीचे भी मेत लीजै स्व bowl da छ लिख्य बत्टाइब हम है दो कर दो कि अज़र देखेंगें नहीं हो सकता है बिल्कुल सकता है क्यों नहीं सकता है कब जब आपका NFIA एक इकवस्टु क्या हो आपका आपका जो है एकवस्टु क्या हो जितना हमें आना है उतना ही हमें यहां जाना है जीरो हो गया तो अब आपके पास पर GDP में कोई फरकी नहीं पड़ेगा वो नेशनल इंकम भी वही रहेगा बात समझें अगला चलिए नेक्स्ट अब मुझे बताएं क्या यह तो होई सकता है नेशनल इंकम गड़ेदन डुमेस्टिक इंकम डैना बैंक वगरा में ऐसे कोश्ट यहीं से तो पूछते हैं आपके नौलिज से कि क्या ऐसा हो सकता है किस ओप्शिंस भी दिये होते हैं हम जी नेशनल इंकम क्या डुमेस्टिक इंकम से ग्रेटर हो सकता है आपका बताएए अब हो सकता है बिलकुल हो सकता है यास कब वेन एट एन एफ आई एफ ए इस पॉजिटिव जब हमारा इफ पॉजिटिव रहेगा तो एड होगा तो नेशनल इंकम क्या हो जागा जीड़ीप से बड़ा बन जाएगा बात समझे या नहीं समझे ठीक है जी चली थर्ड वन क्या नेशनल इंकम हमारा कम हो सकता है क्या डॉमेस्टिक इंकम से क्या डॉमेस्टिक इंकम से नेशनल इंकम कम हो सकता है जरा इस बात को बताएए मुझे आप कि ऐस के नेश़्टो मुश्टो के इंकम से कम हो सकता है इस बात को बता आए बिल्कुल हो सकता है कब दिख रहे हां बता देहीं वी जाक कि दिखिया लिश्ट्र मेहां हो इस अंचर्ट कब वें N-F-I-F-A is negative जब N-F-I-A negative हो जाएगा तो मैंने सुने का नेशनल इंक्रम क्या हो जाएगा GDP से भी छुटा हो जाएगा, मेरी बात समझे नहीं समझे clear है? हाँ, negative case बिल्कुल, very good वही आपको समझ में तो अच्छे से आ गया, आप तो N-F-I-A समझ में आ गया, अब आपके मन में सवाल होगा सर, इस N-F-I-A का यूज कहाँ पर करना है हमें numerical में, आपने ख़एगा थोड़ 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 तब को याद आई या होगा N-F-I-A, आपने पढ़ा हुआ है, को मरस बेक्राउंड के बच्चे हो मैं इसको सिखाँगा, कैसे इस्तेमाल करना है, वो आगे की बात है लेकिन आपको पहले आपको, N-F-I-A के बारे मैं आज मैंने बता दिया है इस्तेमाल कहां पर होगा और कैसे होगा, ये बात मैंने बिल्कुल भी नहीं बताई है इसको मैं आगे आपको बताऊँगा, ठीक है? दूसरी बात, हम अगली क्लास में चर्चा करेंगे, किसमें डैप्रिशेशन पर चर्चा करेंगे और हम NIT, Net Indirect Tax पर चर्चा करेंगे तीन चीज़े ही हैं, तीन चीजों का काम है NIFIA का, डैप्रिशेशन का, and NIT का, Net Indirect Tax का तो मैं आगे दो पर चर्चा नेक्स क्लास में करूँगा और उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि इसका यूज़ कहां पर और कैसे होता है उसके बाद जब सबस्मझे में आपको आजाएगा तब जाकर के मैं अपके स्टार्ट क्या करूँगा फिर बच्चे मैं आपका स्टार्ट करूँगा Numericals, और Numericals से पहले format, then उसके आद Numericals फिर Numerical ने फार्मला बनाना, NFE Plus, NFE Minus यह आपके लिए बच्चों वाला काम हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, क्लियर है, चलिए जी, विलते हैं फिर अगली कक्षा में, थैंक यू जी, थैंक यू सो मच नहीं आ दिती जी, तो मैं एक बाद चेक कर लेता हूँ, ठीक है जी इस NFE को क्या बोलते हैं, मैं एक बाद हिंदी में लिख देता हूँ फिर भी, विदेशो इसको, इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, विदेशो, से, सुध, कारक, आई, सुध, बदर नट, मैनिस करने के बाद, फ्रॉम, मैनेस, टू करकर के जो रिजल्ट आएगा, उसको सुध बोलते हैं, मैं पर ये को, क्लियर है जी? टैनियर कब मिलेगा, सर, इको का हिंदी में, अभी अभी नहीं मिलेगा, अभी उसके तो अभी आपको एक दो मैने वेट करना है, कोई नीड़ नहीं आपको किसी भी टैनियर की, बाद में हम प्रेक्टिस के लिए इसको यूज मिलाएंगे बस, ठीक है जी? अभी तो आपक यह यह पड़िए, सब कुछ आपको यही मिलेगा, 10 यह से बस कोश्चिन देख लीजिएगा, क्या से कोश्चिन आरा, क्या परमारा रहा, आंसर तो आपको यही लेना है, जिको 10 यह का लैंग्विज ऐसा होता है, थोड़ा सा आपको हैंदल करना मुश्किल हो जाता है, कि वो भी फोड़ा साथ इतना जो है एक्सान और कोशिंस और और रिंटिड आंसर नहीं होते हैं वो भी चीक है जी मिलते हैं फिर अगली कर्षा में थैंक यू जी थैंक यू सो मच इसको मैं सेव कर देता हूँ